नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News और मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। रुख करते हैं खबरों की ओर, जहां देश में एक तरफ कोरोना तेजी से पैर पसार रहा है और वहीं इसके साथ ही बता दें इसके प्रकोप से बचने के लिए वैक्सीनेशन की प्रक्रिया भी काफी तेज कर दी गई है। इसी क्रम में सोमवार को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लखनऊ के सिविल अस्पताल में कोविड वैक्सीनेशन की पहली डोज ली है। बता दें टीका लगवाने के बाद मुख्यमंत्री ने कहा है कि कोरोना वैक्सीन निःशुल्क उपलब्ध है। इसके साथ ही इसके लिए मैं प्रधानमंत्री मोदी और केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय को धन्यवाद कहना चाहता हूं। मैं देश के वैज्ञानिकों का भी धन्यवाद करता हूं कि ये वैक्सीन पूरी तरह से सुरक्षित है। जब हमारी बारी आए तो हम सभी को वैक्सीन लेनी चाहिए। CM_YOGI ने कहा है कि मैं लोगों से ये अपील करना चाहता हूं कि वैक्सीन लेने के बाद भी सभी जरूरी सावधानियां जरूर बरतें। इसके साथ ही बता दें मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर परमबीर सिंह के आरोपों पर बॉम्बे हाईकोर्ट ने महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख के खिलाफ एक बड़ा फैसला सुनाया है। हाईकोर्ट ने अनिल देशमुख के खिलाफ सीबीआई जांच के आदेश जारी कर दिए हैं और वहीं आपको ये भी बता दें कि हाईकोर्ट ने पंद्रह दिन के अंदर जांच रिपोर्ट सौंपने का आदेश दिया है। इसके साथ ही परमबीर सिंह ने गृहमंत्री देशमुख के खिलाफ हाईकोर्ट में 100 करोड़ रुपए की वसूली की याचिका लगाई थी और इस याचिका पर फैसला सुनाते हुए बॉम्बे हाईकोर्ट ने कहा है कि परमबीर सिंह के आरोप काफी गंभीर हैं और इस मामले में एफआईआर दर्ज की जाए और दर्ज की जा चुकी है और इसके साथ ही पुलिस जांच की जरूरत है। साथ ही उच्च न्यायालय ने कहा है कि अनिल देशमुख पर ये आरोप लगे हैं, इसकी जांच के लिए पुलिस पर निर्भर नहीं रह सकते और इसी के लिए प्राथमिक और निष्पक्ष जांच के लिए सीबीआई की आवश्यकता है। तो वहीं आपको बता दें जिस तरह से महाराष्ट्र में ये उथल पुथल मची है, ये एंटीलिया केस के बाहर जिस तरह से एंटीलिया केस में नए नए परतें खुलती जा रही हैं, उसी बीच जो है इस तरह का बयान परमबीर सिंह जो कि पूर्व कमिश्नर रह चुके हैं महाराष्ट्र के, उनकी तरफ से बयान सामने आया, जहां उन्होंने महाराष्ट्र के गृह मंत्री पर काफी गंभीर आरोप लगाते हुए बताया है कि उन्होंने 100 करोड़ की वसूली का टारगेट दिया था, जिसकी वजह से वाजे उन्हीं की बात पूरी कर रहे थे और इसको देखते हुए उच्च न्यायालय में उन्होंने एक याचिका दर्ज की थी और उस याचिका पर फैसला सुनाते हुए अनिल देशमुख पर यह आरोप लगाया गया है, जिसकी जांच को लेकर उच्च न्यायालय ने ये साफ कर दिया है कि पुलिस पर जांच के लिए निर्भर नहीं रह सकते और इसी के लिए प्राथमिक और निष्पक्ष जांच के लिए सीबीआई की आवश्यकता है, जिसको लेकर बता दें सीबीआई के हाथों में यह पूरा मामला सौंपा जाएगा। और वहीं पूछताछ के तीन घंटे पहले ही जो गृह मंत्री महाराष्ट्र के हैं अनिल देशमुख, उन्होंने अपना इस्तीफा राज्यपाल को सौंप दिया है, जो कि काफी बड़ी हलचल इस वक्त महाराष्ट्र में देखने को मिली है। वहीं बता दें कि जब से एंटीलिया केस सामने आया था और जिस तरह से इसकी परतें खुल रही थी, तभी से मुंबई पुलिस के ऊपर काफी गंभीर आरोप लगाए जा रहे थे। इसके साथ साथ गृह मंत्री पर भी काफी गंभीर आरोप लगाए जा रहे थे और इस्तीफा जो है विपक्ष की तरफ से मांगा जा रहा था। और आज आखिरकार अनिल देशमुख जो कि गृह मंत्री थे महाराष्ट्र के, उन्होंने अपना इस्तीफा जो है सौंप दिया है राज्यपाल को। और बताते चले कि सीबीआई की जांच के जो है आदेश हो, हो चुके थे उच्च न्यायालय से, लेकिन उस जांच के पहले ही करीब तीन घंटे पहले ही इस तरह के इस्तीफे की खबर सामने आ गई। और बताते चले कि इसी बीच तस्वीरों में आप देख सकते हैं ये जो इस्तीफा है, अनिल देशमुख ने अपना इस्तीफा जो है राज्यपाल को सौंप दिया है। और अब आपको बता दें इस पूरे मामले की जो जांच और जो बागडोर है वो सीबीआई के हाथों में सौंपी जा सकती है, क्योंकि सीबीआई की आवश्यकता है। इस तरह की बात उच्च न्यायालय ने कह दिया है, बॉम्बे हाईकोर्ट ने इस तरह की बात कही है। उन्होंने कहा है साफ तौर पर कि पुलिस के हाथों में इस पूरे मामले की जांच नहीं सौंपी जा सकती। जिस तरह के आरोप परमबीर सिंह की तरफ से लगाए गए हैं गृह मंत्री पर, वो काफी गंभीर आरोप है। आपको बताते चले कि परमबीर सिंह जो कि पूर्व कमिश्नर है महाराष्ट्र के, उन्होंने ये साफ किया है कि 100 करोड़ रुपए की वसूली का टारगेट जो है गृह मंत्री देशमुख की तरफ से दिया गया था और इसी आरोप के मद्देनजर उच्च न्यायालय ने फैसला सुनाया है और कहा है कि इस पूरे मामले की निष्पक्ष जांच की जाए, जिसके लिए सीबीआई की एक टीम को जो है ये पूरी जांच का मामला सौंपने की तैयारी चल रही है।